देखिए projectile Motion किस टाइप का मोशन होता है ज़रा समझिएगा। आपने एक बॉल लिया और एक मिनट let me complete ना, फिर बता दें पैराबोला होता है, काम खत्म हो गया, फिनिश्ड। और उसको हॉरिजॉन्टली आपने स्लाइड कर दिया, इसको ऐसे लुढ़का दिया, उसने हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस कवर की 10 मीटर, वर्टिकल डिस्टेंस 0। आपने एक बॉल लिया और वर्टिकली ऐसे फेंक दिया और थोड़ी देर बाद वहीं पे आके गिर गई, वर्टिकल डिस्टेंस 10 मीटर, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस 0। लेकिन अगर आपने किसी एंगल पे बॉडी को ऐसे फेंका, ठीक है, और जाके वो गिरी जाकर के आपके चाचा के छत पे, इसको एग्जाम्पल शायद किसी ने दिया था हमने, तो इसका मतलब वो चाचा का घर तो दूर है ना आपके, यानी उस, इसका मतलब वो थोड़ी दूर भी गई और थोड़ी ऊपर भी गई, ठीक है, यानी उसने दो प्रकार के मोशन किए, एक हॉरिजॉन्टल मोशन किया और एक वर्टिकल मोशन किया। तो ऐसे मोशन को हम क्या कहते हैं? Projectile motion. उसके लिए कंडीशन क्या हुई कि बॉडी को आपने कैसे फेंका, बॉडी को वर्टिकल से कुछ एंगल पे फेंका, ठीक है। तो थोड़ी कहानी लिख लीजिएगा। When a body is projected, when the body is projected, क्या लिखा, when a body is projected in the direction different from vertical, मतलब किस डायरेक्शन में उसको फेंक रहे हैं, वर्टिकल से थोड़ा सा हट के, ठीक है, जैसे ये वर्टिकल होता है थोड़ा सा उससे हट के ऐसे फेंक रहे हैं। Then it moves in a, या it moves along a curved path, it moves along a curved path, curved ना लिखिए, कर्व है ये, curved path. This type of motion is called projectile motion. This type of motion is called projectile motion and the path is called, and the path is called path of projectile, path is called the path of projectile और ट्रेजेक्टरी कहते हैं इसको, ट्रेजेक्टरी। अब पहले तो हमको तीन चार टॉपिक प्रूव करने पड़ेंगे। पहले तो हमको बताना है कि path of projectile होता कैसा है। दूसरा हमको बताना है कि जब बॉडी को फेंकेंगे तो वो कहाँ से कहाँ तक जाएगी, तो टाइम कितना लेगी, कितनी हाइट तक जाएगी और कितनी दूर जाके गिरेगी, ठीक है। तो सबसे पहला इसका टॉपिक होने जा रहा है path of projectile.
Path of projectile, ध्यान से समझिएगा, थोड़ा सा प्रूफ लेंदी है इसका। Projectile, देखिए path of projectile होता क्या है, पहले डायग्राम समझ लीजिए। एक बॉडी है, ये हॉरिजॉन्टल है, एक्स एक्सिस हमने मान लिया, और ये वर्टिकल है, वाई एक्सिस, ठीक है। तो टेढ़ी लाइन बन रही क्या, ठीक है। और ये हॉरिजॉन्टल से थीटा एंगल पे ऐसे प्रोजेक्ट की गई, ठीक है, you velocity से प्रोजेक्ट की गई थीटा एंगल बनाते हुए, ठीक। तो थोड़ी दूर जब आप देखोगे तो आगे भी जा रही है और बॉडी ऊपर भी जा रही है, यानी उसमें हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट भी हो रहा है और वर्टिकल भी हो रहा है, यानी एक्स के अलांग भी हो रहा है और वाई के अलांग हो रहा है। तो यही एक्स और वाई में जो रिलेशन है उसी को हम पाथ कहते हैं, ठीक है। जो कहानी हम लिखाने जा रहे हैं वो कहानी सब में प्रूफ लिखी जाएगी। लिखिए, let a body is projected, let a body is projected with velocity u, let a body is projected with velocity u making angle theta with the horizontal, making angle theta with the horizontal, making angle theta with the horizontal at any time small t, at any time small, at any time small t, the body reaches to point P, ये पॉइंट भी पहुंच गई, ठीक है। Body reaches to point P, covers horizontal distance x and vertical distance y, covers horizontal distance x and vertical distance y। समझिए ध्यान से, हमने कहा एक बॉडी है वो u velocity से और थीटा एंगल पे प्रोजेक्ट की गई। प्रैक्टिकली ज़्यादा ध्यान समझिएगा, प्रूफ टफ नहीं है लेकिन टेक्निकल तो ही है। और थोड़ी देर बाद स्मॉल टी टाइम बाद वो बॉडी कहाँ पहुँच गई, पी पॉइंट पर। तो जो यहाँ से बॉडी को ऑब्जर्व कर रहा है वो कहेगा बॉडी एक्स डिस्टेंस आगे बढ़ गई, और एक ये भी कह सकता है कि वाई डिस्टेंस ऊपर चली गई। बॉडी तो एक ही है ना, तो यानी बॉडी एक्स डिस्टेंस आगे भी बढ़ रही है और ऊपर भी जा रही है। इसका मतलब आगे ले जाने वाला एक वेलोसिटी का कंपोनेंट है और ऊपर ले जाने वाला एक वेलोसिटी का कंपोनेंट है। तो हमने कहा suppose horizontal component of velocity क्या है, you x, और वर्टिकल कंपोनेंट क्या है, यू आई। तो लिखिए let u x and u y, let u x and u y be the horizontal and vertical component of velocity be the horizontal and vertical component of velocity given by ux is equal to u cos theta and uy is equal to u sin theta. ये तो होता है ना, आपको वेक्टर में पढ़ाया गया है ना, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट और वर्टिकल कंपोनेंट। अब जरा समझिएगा, हमको एक्चुअली x और y में रिलेशन निकालना है। दो प्रकार के मोशन हो रही है, बॉडी आगे भी जा रही है यानी हॉरिजॉन्टल और ऊपर भी जा रही है, ठीक है। यहाँ पर जब बॉडी पहुंची होगी तो यहाँ कुछ उसकी वेलोसिटी हो गई होगी v, हॉरिजॉन्टल से कुछ एंगल बनाया होगा, यहाँ कंपोनेंट रहा होगा वी एक्स और वी वाई। इसकी हमको ज़रूरत फिलहाल नहीं है, इसलिए उसके बारे में हम बात नहीं करेंगे। अब थीटा तो नहीं होगा, ये कुछ एंगल चेंज हो गया होगा, ये अल्फा हो गया होगा, ठीक है। अब देखो ओ से पी तक के दो प्रकार के मोशन बॉडी में हो रहे हैं। एक बोलेगा हॉरिजॉन्टल मोशन कर रही है, एक बोलेगा वर्टिकल। तो पहले हम बात करेंगे for the horizontal motion of body, for the horizontal motion of body कहाँ से कहाँ तक, फ्रॉम ओ टू पी। जरा सावधान। अब हॉरिजॉन्टल में क्या-क्या हॉरिजॉन्टल गिवन है, तो आप कहेंगे देखिए एक तो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी का कंपोनेंट दिया है यू एक्स, वेलोसिटी कितनी दी है यू कॉस थीटा, बात हॉरिजॉन्टल की हो रही है। दूसरे डिस्टेंस कितनी कवर की है उसने एक्स, और तीसरे टाइम कितना लगा है उसको टी। तो आपको वेलोसिटी, डिस्टेंस और टाइम में रिलेशन समझ लीजिए, बाद में नोट करिएगा। तो आपको आप टाइम और वेलोसिटी और डिस्टेंस में रिलेशन चाहिए। कौन सा इक्वेशन ऑफ मोशन लगाएं इसमें, तो हमेशा ध्यान रखिएगा, और हमेशा ध्यान रखिए, बता तो हम रहे हैं लेकिन हमेशा आप गलती करेंगे। जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी होता है वो वर्टिकल काम करता है, हॉरिजॉन्टल काम नहीं करता, इसलिए यहाँ पर एक्सेलरेशन नहीं होगा, ठीक है। तो अब जो भी क्वेश्चन लगाओगे वी बराबर यू प्लस ए टी, वहाँ भी ए है, एस बराबर U T plus half A T square, वहाँ भी ए है। तो आप distance is equal to velocity into time लगाएंगे यहाँ पर। तो distance is equal to velocity into, हमेशा ध्यान रखिएगा जब भी आपसे हॉरिजॉन्टल मोशन की बात, बात डिस्कस की जाए वहाँ पर यही फार्मूला लगेगा, और जब भी आपसे पूछा जाएगा आप थर्ड बताओगे, फर्स्ट बताओगे, सेकंड बताओगे, वो आदत बनी हुई है। डिस्टेंस कितनी है यहाँ पर एक्स, वेलोसिटी कौन सी है यू एक्स, टाइम कितना लगा टी, यानी कि x is equal to u cos theta into T. यहाँ से टी को गायब करना पड़ेगा, तो टी की वैल्यू क्या आएगी x upon u cos theta. ये हो गया इक्वेशन नंबर वन। यहाँ तक बात समझ में आई? पहुंचिए जरा यहाँ तक।
अब बॉडी हाइट भी कवर कर रही है, तो दूसरा मोशन कैसा होगा, for the vertical motion, vertical motion of body कहाँ से कहाँ तक, जा तो वहीं से रही है ना, from O to P, O to P. तो वर्टिकल में आपको तो वेलोसिटी दी हुई है U Y, U sine theta, हमको वी वाली वेलोसिटी से कोई मतलब है नहीं, इसलिए उसकी हम बात नहीं करेंगे। हाइट जो कवर की है उसने कितनी कवर की है, वाई, और टाइम कितना लगा है, टी। कौन सा क्वेश्चन लगा दें, टाइम है और हाइट भी है। Second question, by equation H is equal to U T, U कौन सा, यू वाई टी, और माइनस, क्योंकि बॉडी किधर जा रही है, ऊपर की तरफ, हाफ जी टी स्क्वायर। ए यहाँ नहीं लगेगा भाई, ग्रेविटेशन में जी लगता है, हाफ जी टी स्क्वायर। अब यहाँ पर एच क्या है, एच है वाई, और यू वाई कितना है, U sine theta into T minus half G T square. चूँकि हमको एक्स और वाई में रिलेशन चाहिए, पाथ का मतलब होता है एक्स और वाई में रिलेशन चाहिए, तो हमको एक्स भी चाहिए ना यहाँ पर। तो एक्स कैसे हम करें, यहाँ से टी की वैल्यू उठा कर रख दें तो अपने आप टी वहाँ गायब भी हो जाएगा और एक्स वहाँ आ भी जाएगा। तो putting the value of T, putting T कहाँ से, फ्रॉम इक्वेशन वन, नोट कर लिया। तो देखिए रखते हैं टी की वैल्यू, क्या आएगा यहाँ पर, y is equal to u sine theta, t की वैल्यू क्या है, x upon u cos theta minus half g into x square upon u square cos square theta. यहाँ से यू और you cancel हो गया, तो y is equal to x sine upon cos क्या होता है, tan theta minus ये हो गया ऊपर g x square upon two u square cos square theta, ये you square है। तो ये path of projectile का फार्मूला होता है, ठीक है। अब पाथ होगा कैसा, तो देखिए यहाँ पर y की डिग्री कितनी है, वन, और x की डिग्री कितनी है, तो जब कभी x और y में ऐसा रिलेशन हो जिसमें y linear हो और x quadratic हो, नहीं एक लीनियर हो दूसरा क्वाड्रेटिक हो, तो ये पैराबोला होता है। मैथ्स में पढ़ाया जाएगा आपको, मतलब पैराबोला ऐसे बनता है, ये ऐसे बनता है, ऐसे बनता है, कटोरे की तरह ऐसे बनता है, ऐसे कैसे बना सकते हो, ठीक है। तो लिखिए here y is linear, here y is linear, linear बोले तो जिसकी डिग्री वन होती है, y is linear and x is quadratic, and x is quadratic, so The path of projectile is parabola, the path of projectile is parabolic. Parabolic लिखो या पैराबोला लिखो, पैराबोलिक, ठीक है। अब देखो यहाँ तो यहीं पर काम खत्म हो गया। अब अगर कॉम्पिटेटिव एग्जाम के हिसाब से जब जाएंगे तो पैराबोला अगर ये है तो पैराबोला चूंकि मैथ्स में आपने आप पढ़ेंगे तो पैराबोला का फोकस क्या होगा, इसका वर्टेक्स, मतलब पैराबोला का जितना खानदान होता है ना वो पूरा खानदान आपसे इसे डिस्कस किया जाएगा। अगर ये हैं तो बताओ एक फूफा का नाम क्या है, तो किसी को बताया ना ये इनको पहचानते हो, हाँ इनके फूफा कौन है, इनके मामा कौन है, तो ये पैराबोला है, इनका फोकस, तो जो भी पैराबोला के पास होता है वो पूरी जानकारी आपसे वो मांग सकते हैं। यहाँ तो नहीं मांगा जाएगा, ठीक है, ओके। तो अगला टॉपिक लिखिए flight time. Flight time लिखिए, फिर डायग्राम बनाइएगा। Flight time की डेफिनेशन अपने आप लिख सकते हैं हम कि projectile Motion के दौरान पार्टिकल जितना टाइम लेता है उसको हम flight time देते जाते हैं। तो लिखिए the time taken by the particle, the total time taken, the total time taken by the particle, total time taken by the particle during projectile motion is called flight time, is called flight time, denoted by capital T, denoted by capital T. अब देखो ध्यान से, हम यहाँ पर वो जो लैंग्वेज अभी लिखाई थी ना वो तो कॉमन रहेगी कि let a body is projected with velocity u after time, वो टाइम नहीं sorry, and u x and u y be the horizontal and vertical component, और here u x is equal to क्या होगा, you cos theta, और u y is equal to क्या होगा, यू। ये लैंग्वेज आप लिख चुके हैं पहले से, ठीक है। अब जरा सावधान, ये ह-, आपका हाईएस्ट पॉइंट है, पी हाईएस्ट पॉइंट है, ठीक है। यहाँ जब पार्टिकल गया होगा तो ये हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट वेलोसिटी का we x है, और बताइए वर्टिकल कंपोनेंट यहाँ कितना हो जाएगा, कितना हो जाएगा, कोई वैल्यू आप बता सकते हैं कि नहीं, नहीं बता सकते। जैसे ये यहाँ वैल्यू नहीं बता सकते, वो तो यू पर डिपेंड करता है। ये वी वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो कह सकते हैं हम, क्यों? ये जो कंपोनेंट वेलोसिटी का है ये कर क्या रहे, कर क्या रहा है, बॉडी को ऊपर ले जा रहा है ना, यानी इसकी वजह से बॉडी ऊपर जा रही है और इसकी वजह से बॉडी आगे जा रही है। जब यहाँ पहुंच गया पार्टिकल तो ऊपर जाना बंद कर दिया, इसका मतलब क्या हुआ कि ऊपर का जो कंपोनेंट है वो जीरो हो गया, यही तो मतलब हुआ जाकर के ना। और ये आपका हाईएस्ट पॉइंट है, और एक और मैकेनिक्स का कंसेप्ट, ग्रेविटेशनल फील्ड में अगर कोई बॉडी हाईएस्ट पॉइंट तक जाने में जितना टाइम लेती है उतना ही वो वापस आने में लेगी। ये कंसेप्ट है, जितना वो यहाँ से यहाँ तक जाने में लेती है उतना ही यहाँ से यहाँ तक लेगी, ठीक है। तो पहले हम क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ तक का मोशन लेंगे, उसमें टाइम निकाल लेंगे और बाद में उसको क्या करेंगे, उस टाइम को हम डबल कर देंगे, तो अपने आप flight time निकल आएगा। तो लॉजिक पकड़ में आया। पी यहाँ पर क्या है, हाईएस्ट पॉइंट है, ठीक है। तो लिखिए, वो लैंग्वेज लिख लेंगे ना, body projected with velocity u, ठीक है। लिखिए, here P is the highest point of the path, here P is the highest point of the path. तो पहले अब देखो, चूंकि हमको हाईएस्ट पॉइंट पे वर्टिकल, देखिए अगर आप वर्टिकल कंपोनेंट का इस्तेमाल कर रहे हो या वर्टिकल हाइट का यूज कर रहे हो तो वर्टिकल मोशन, हॉरिजॉन्टल का इस्तेमाल कर रहे हो तो हॉरिजॉन्टल मोशन। तो आप कहेंगे फॉर द कौन सा मोशन ले, वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल? हॉरिजॉन्टल ले या वर्टिकल ले? क्यों वर्टिकल ले? ऐसे मन कर रहा है, हाँ, क्योंकि वर्टिकल कंपोनेंट यहाँ हमको मालूम है और हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट हमेशा ध्यान रखिए यही होता है सेम, हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट हमेशा चेंज नहीं होता है, ठीक है। तो for the vertical motion of body, vertical motion of body कहाँ से कहाँ तक, from O to P. P बोले तो हाईएस्ट पॉइंट है। देखिए अब सब कुछ वर्टिकल लिखेंगे तो इनिशियल वेलोसिटी वर्टिकल में कितनी दी है, u sine theta. Final velocity vertical में कितनी दी है, जीरो, और टाइम आप ले रहे हो टी। अब आपके पास इनिशियल वेलोसिटी है, फाइनल है और टी है, बॉडी ऊपर जा रही है, तो इसको रिलेट करने के लिए कौन सा इक्वेशन ऑफ मोशन लगाना पड़ेगा, कौन सा इक्वेशन लगाएं हैं? कुछ इक्वल टू होगा कैसे बस बोल दीजिए। एस दिया है यहाँ पर, तो एस नहीं दिया तो एस कहाँ लिखोगे? आपको जो गिवन है वही तो रिलेट करेंगे ना।
वेलोसिटी मतलब हाँ
वाई गिवन है, कहाँ पर वाई गिवन है?
मतलब वी वाई गिवन।
हमने कहा हाइट गिवन है, डिस्टेंस गिवन है, ये वी वाई हाइट है, ये वेलोसिटी है भाई साहब, फाइनल वेलोसिटी है वाई डायरेक्शन की, ठीक है। तो हमने कहा कि इक्वेशन भी एच बराबर कैसे लगा दिया आपने, वो इक्वेशन बताइए जिसमें हाइट डिस्टेंस ना दी हुई हो। कौन से इक्वेशन होता है? तीन इक्वेशन पढ़े हैं ना आपने, याद नहीं है, याद कौन करे। फर्स्ट इक्वेशन होता है तो by equation v is equal to u, और बॉडी ऊपर जा रही है इसलिए माइनस जी टी। वी लिखेंगे तो वी वाई सफिक्स में बना देंगे और यहाँ पर वी वाई बना देंगे, यू वाई। वाई केवल यहाँ पर वाई कंपोनेंट को रिप्रेजेंट करता है। अब देखिए वी वाई कितना हो गया जीरो, और यू वाई कितना हो गया you sine थीटा और माइनस जी टी। तो यहाँ से टी की वैल्यू क्या आएगी, u sine theta upon g आएगी, नाइन, मतलब कुछ भी बोल दीजिए, सब बढ़िया है। अब देखिए ये टाइम यहाँ से यहाँ तक है ना, आपको तो flight time निकालना है, आपको तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक का पूरा टाइम चाहिए। तो यानी जब flight time निकालेंगे, flight time, flight time, तो उसको कैपिटल टी से रिप्रेजेंट करते हैं, तो ये टू टी हो जाएगा, यानी टी बराबर two u sine theta upon g. ये flight time का डेरिवेशन है। समझ में आई बात? टफ तो नहीं है, ध्यान से करिए। नेक्स्ट, height of projectile क्या होता है? डेफिनेशन से लग रहा है कि during projectile motion the height of the highest point of the path, यही तो होता है, यानी हाईएस्ट पॉइंट का की जो ऊंचाई होगी वही height of projectile होगी। तो लिखिए during projectile motion, during projectile motion the the maximum vertical height, the maximum vertical height of the path, the maximum vertical height of the path is known as height of projectile, is known as height of projectile. ठीक है, here capital H is the height, here capital H is the height. अब देखिए डायग्राम के बारे में लैंग्वेज आप लिख चुके हैं पूरा, ठीक है। तो आपको देखिए वर्टिकल हाइट निकालनी है और वर्टिकल वेलोसिटी का कंपोनेंट भी गिवन है, तो आपको मोशन कौन सा लेना पड़ेगा, वर्टिकल या हॉरिजॉन्टल? वर्टिकली की बात करेंगे तो लिखेंगे for the vertical motion, vertical motion of body, of body कहाँ से कहाँ तक, फ्रॉम ओ टू पी। अब देखो क्या क्या गिवन है, एक तो इनिशियल वर्टिकल वेलोसिटी दी है you sine theta. अब आप कहें दी कहाँ है, ये हमको मालूम है ना कि बॉडी को किस वेलोसिटी से हमने फेंका है और किस एंगल फेंका है, ये हमको मालूम है, वो नहीं हमको कुछ मालूम है, ये रास्ते की चीज़ नहीं मालूम है, वो तो अपने आप चेंज होती गई, लेकिन ये चीज़ हमको मालूम है। और फाइनल वर्टिकल कंपोनेंट जीरो हो गया और जो हाइट है वो कैपिटल एच है, टाइम के बारे में बात नहीं हो रही है। तो आपको फर्स्ट इनिशियल वेलोसिटी दी है, फाइनल दी है और हाइट दी है। कौन सा इक्वेशन लगाएँ इसको आपस में रिलेट करने के लिए, कौन सा इक्वेशन ऑफ मोशन लगाया जाए, पूरा बोलिए क्या है नाम।
देखो भाई ये चीज़ें टिप पे होनी चाहिए, ठीक है, आधा याद आधा खा गए आधा ये नहीं चलेगा ना। V square is equal to U square plus two A S होता है, V square is equal to U square plus, क्योंकि इसमें टाइम नहीं दिया गया है। अब चूंकि बॉडी ऊपर जा रही है इसलिए यहाँ माइनस लगेगा और एक ही जगह क्या यूज होगा, और चूंकि हाइट में एस को एच लिख देते हैं, ठीक है, तो by equation V square is equal to U square minus two G H. अब देखिए चूंकि वर्टिकल वेलोसिटी है तो यहाँ हर जगह सफिक्स में क्या लगा दीजिए आप, वाई। सफिक्स जानते हो ना, सफिक्स और प्रीफिक्स, जिसमें बाद में लगाते हैं वो सफिक्स, पहले लगाते हैं तो प्रीफिक्स। तो वी वाई की वैल्यू कितनी है, जीरो, और ये यू वाई कितना है, you sine theta, इसका स्क्वायर करो तो U square sine square theta minus two G H. तो यहाँ से एच की वैल्यू क्या आएगी,
U sine square
you sine square, ये U square, U square sine square theta upon two G. तो ये आपका height of projectile हो गया, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे एक स्पेशल केस आप ले सकते हैं, यहाँ पर लिखे दे रहे हैं कि अगर आप इस पार्टिकल को मैक्सिमम हाइट पे फेंकना चाहते हैं तो उसके लिए हम हमको क्या चेंज करना पड़ेगा। यहाँ एक स्पेशल केस लिख सकते हैं इस वाले टॉपिक में, special case for maximum height, maximum height. और आप कहेंगे मैक्सिमम हाइट ही तो आप निकाल रहे थे, नहीं है, हम तो path of projectile की मैक्सिमम हाइट निकाल रहे थे, लेकिन हम चाहते हैं इसमें मैक्सिमम हाइट चाहे एच मैक्सिमम हो जाए, तो यहाँ किसको चेंज कर सकते हैं आप? मैक्सिमम हाइट के लिए यहाँ कौन सी, कौन सी चीज़ चेंज होगी, हैं? मतलब मैक्सिमम हाइट आपको चाहिए और एच चेंज कर दोगे, पी। अरे भाई फार्मूला देख रहे हो कि पी को चेंज करोगे जाकर के, पी इज what, इसमें क्या चेंज कर सकते हैं? यू नहीं चेंज होता है। यू का मतलब क्या है? वेलोसिटी का मतलब होता है the velocity which you can give to the body. ये नहीं चलेगा हमने ऐसे किया धीरे से ये ले, मतलब आप जितनी ताकत से फेंक सकते हो वही फेंक रहे हो आप। आपको थीटा चेंज करना पड़ेगा। अब थीटा क्या होगा? मैक्सिमम हाइट के लिए साइन थीटा मैक्सिमम होना चाहिए, और साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू होती क्या है? वन, हमने पढ़ा है साइन मैक्सिमम वन होता है। सो जो एच मैक्सिमम होगा, हाइट मैक्सिमम होगी, एच मैक्स कितना होगा? U square upon two G. ये मैक्सिमम हाइट आप बॉडी को दे सकते हैं। और एक्चुअली यहाँ थीटा क्या हो जाएगा? 90 डिग्री। वैसे भी 90 डिग्री फेंकोगे तो सबसे हाइट पे जाएगी बॉडी, ठीक है। ये इस, इसका एक स्पेशल केस है। देखिए range of projectile क्या है, मतलब projectile के दौरान जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस बॉडी कवर करती है उसको हम कहते हैं range of projectile. तो लिखिए the horizontal distance covered by body, horizontal distance covered by body during projectile motion Horizontal distance covered by body during projectile motion is called range of projectile, is called range of projectile. अब देखिए, यानी कि आपको ओ से लेकर के ओ डैश तक की डिस्टेंस निकालनी है हॉरिजॉन्टल, तो मोशन कौन सा लें, हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल?
Horizontal.
भाई हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस ओ से ओ डैश निकालनी है, तो फॉर द, अच्छा लैंग्वेज डायग्राम के बारे में लिख लेंगे आप पहले, ठीक है। For the horizontal motion, horizontal motion of body कहाँ से कहाँ तक?
Sir P से
पी से है, पी से बॉडी को फेंका जा रहा है, ओ से O dash, body from O to O dash.
ओ से
देखिए हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी कितनी दी है, यू कॉस थीटा। टाइम क्या लेंगे यहाँ पर, टाइम flight time लेंगे ना आप, भाई यहाँ से यहाँ तक पूरा टाइम लेंगे ना जो flight time है। और डिस्टेंस आप ले रहे हैं एस, एस बराबर आर। कौन सा इक्वेशन लगा दें, कौन सा इक्वेशन लगा, उनको क्यों देख रहे हो, अपना बताओ, नहीं तो वो क्यों बताएँगे, आपने अपना देखो, अपन अपन देखो कौन सा इक्वेशन लगाएँ, कौन सा सेकंड इक्वेशन है, एस बराबर U T plus half G T square. अभी हम बता रहे थे आपको कि जब भी हॉरिजॉन्टल की हम बात करेंगे जी एक्ट नहीं करेगा, लेकिन जब भी हम करेंगे आप इक्वेशन बताओगे। हॉरिजॉन्टल में जी एक्ट नहीं करता, वहाँ distance is equal to velocity into time ही लगेगा। तो फॉर्मूला कौन लगेगा, distance is equal to velocity into time. अच्छा, अगर तर्क वाला स्टूडेंट हो तो हमको सिद्ध कर देगा कि सेकंड तो सही बता रहा, वो कहेगा सेकंड ही लगाएँगे। लेकिन कैसे, कैन एस बराबर U T plus half A T square where A is equal to zero, condition लगा दी, ए जीरो हो जाएगा तो half A T square cancel हो जाएगा। डिस्टेंस क्या यहाँ पर है, आर, वेलोसिटी कितनी है यू एक्स, और टाइम कितना है flight time. R is equal to U X की वैल्यू क्या है, यू कॉस थीटा, और flight time अभी निकाल चुके हैं आप, two U sine theta upon G. R is equal to, देखो ध्यान से, यू और यू, यू इसका अलग कर दो, यह आएगा two sine theta into cos theta. कोई फॉर्मूला दिख रहा है, किसका फॉर्मूला होता है,
Sir sine A plus B.
Sine two theta, A plus B नहीं तो C plus D, sine two theta. तो ये आपका range of projectile हो गया, ठीक है। देखिए अब ये रेंज हो गई आपकी। स्पेशल केस ये है, पहला केस ये है कि for maximum range, for maximum range मतलब हम क्या करें कि बॉडी मैक्सिमम दूरी पे जाके गिरे, तो इसमें कुछ चेंज करें। किसको चेंज कर सकते हैं आप, हैं? मतलब हम थीटा को, भाई यू को, यू का मतलब होता है the maximum velocity which you can give. ये नहीं चलेगा बोले हुमच के मारेंगे तेज से इससे फेंकेंगे, वो तेज से तुम फेंक रहे हो, वो नहीं चलेगा कि वो धीरे से फेंक रहे हैं। तो थीटा कैसे चेंज करें कि ये मैक्सिमम हो जाए ना, और साइन की मैक्सिमम वैल्यू क्या होती है? वन। यानी हम चाहेंगे कि साइन टू थीटा क्या हो जाए? वन, और वन साइन में किसकी वैल्यू होती है? साइन नाइन्टी डिग्री, तो two theta is equal to ninety degree, तो थीटा क्या निकलेगा? 45 डिग्री। हम बॉडी को 45 पे प्रोजेक्ट करेंगे तो मैक्सिमम दूरी पे जाके गिरेगी। कितनी दूरी गिरेगी? तो आर मैक्स कितना हो जाएगा? R max U square upon G हो जाएगा। ठीक है, जितने भी आपके जैसे जेवलिन फेंकते हैं, नहीं भाला फेंकते हैं या, या लॉन्ग जंप कर, लॉन्ग नहीं, वो कौन सी जंप लॉन्ग होती है, लॉन्ग जंप होती है ना, लॉन्ग जंप होती है, तो वो अपने आप को जब जंप करते हैं ना तो अपने आप को सेट करते हैं कि 45 डिग्री पे एंगल। उनकी प्रैक्टिस होती है, नहीं होगा वो आएँगे दौड़ने, रुकेंगे, रुको जरा प्रोजेक्ट जब लाओ, प्रोटेक्टर लाओ, रखो, एंगल नापें, ऐसा करते हैं, उनकी एक आइडिया होती है। जेवलिन लिखेंगे और थीटा 45 पे फेंकेंगे। ठीक है, एक बार एक हमारे कॉलेज का स्टूडेंट था यहीं जीआईसी ग्राउंड पे, ग्राउंड पे उसने भाला फेंका और भाला जाके प्लेटफॉर्म की गिरा करके इतनी दूर तेज फेंका, वहाँ पे एसपी वगैरह थे, तो देखा अरे वाह, उसको तत्काल बुला के और एजुकेशन को उसमें खेल कोटे में नौकरी दे दी पुलिस में, तत्काल भर्ती खेल कोटे में हो गया, तो यानी वो उसकी लगन थी। ये समझ में आ गया। अच्छा, दूसरा एक केस समझिएगा, ये पहला केस समझ में आ गया। अगर हम एंगल ऑफ प्रोजेक्शन चेंज कर दें तो आर चेंज हो जाएगा। भाई सिंपल सी बात है, थीटा चेंज करो तो आर की वैल्यू, तो हमने माना if angle of projection, angle of projection पहले कितना था, थीटा था, थीटा था, अब हमने ले लिया 90 माइनस थीटा, जानबूझ के लिया है। देन आर को हमने फिलहाल नाम दे दिया आर वन, कुछ चेंज करना पड़ेगा ना, लिखो जरा u square sine two theta को लिखा हमने 90 माइनस थीटा अपान जी। जरा इसको ब्रैकेट को खोलते हैं तो आएगा u square sine 180 minus two theta upon g. Sine 180 minus theta क्या होता है, साइन थीटा, तो ये आ गया यू स्क्वायर साइन थीटा बोले तो टू थीटा अपान जी। क्या ये यही फॉर्मूला दोबारा नहीं आ गया, यानी ये आर आ गया। क्या आपने देखा कि किसी बॉडी को थीटा एंगल पे प्रोजेक्ट किया जाए या 90 माइनस थीटा पे किया जाए, range will be the same. जैसे आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि किसी बॉडी को 30 डिग्री पे प्रोजेक्ट किया गया और वो ट्वेंटी मीटर जाके गिरी। वो दूसरा एंगल बताओ जिस पर प्रोजेक्ट करने पर वो ट्वेंटी मीटर पे ही गिरी, तो नाइन्टी में थर्टी हो जाएगा, सिक्सटी हो जाएगा, ठीक है, याद रहेगा ना। तो ये आपका projectile का एक कंसेप्ट है। ज़रा एक कंसेप्ट और समझ लीजिएगा। एक कंसेप्ट आता है कि मान लीजिए कहीं दूर एक पेड़ है और उस पेड़ पे बंदर बैठा हुआ है। अब बंदरे बैठा देते हैं हम तो आदमी बैठा देते हैं। यहाँ एक बंदर बैठा हुआ है, कह रहे हैं ये लो, ये बंदर है, आदमी बैठा दो, ठीक है, बंदर वैसे होता है। और यहाँ से गोली आप इसको दागो, और गोली के दागते ही दो चीज़ें हैं, या तो बंदर वहीं बैठा रहे या तो वहाँ से नीचे आ जाए। दोनों केस में उसको बंदूक गोली लगेगी कि नहीं लगेगी, ये आता है। तो देखिए भाई दो केस हैं, ये गोली ऐसे चली और बंदर को लग गई, लेकिन गोली का रास्ता ये नहीं होगा, गोली थोड़ी देर बाद क्या होगा, projectile Motion में जाएगी ना, क्योंकि एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है ना, तो वो टर्न हो जाएगी। तो अगर वो वहीं बैठा रहता है तब तो उसको गोली, अगर वहाँ से कूद पड़ता है तो जहाँ पर इंटरसेक्ट हो रहा है यहाँ पर गोली लग सकती है। समझ में बात नहीं आई? अब ये आपने साइंस पढ़ ली, ठीक, अब आपको मालूम है कि अगर बैठे रहने से बंदर को गोली नहीं लगी थी। अब आपकी कहीं लड़ाई हो गई और सामने वाले ने बंदूक धाएँ किया, मम्मी कहें हटो, हैं हटेंगे नहीं, मैं मम्मी रुको, फिजिक्स में लिखा है खड़े रहोगे तो गोली नहीं लगेगी, खड़े हैं वहीं पर, नीचे नहीं हटेंगे, नीचे गिरेंगे तो लग जाएगी। ये साइंस पढ़ाया गया है ना, और पता लग गई आकर के। तो ये ध्यान रखिए गोली का मास बहुत कम होता है और वेलोसिटी बहुत ज़्यादा होती है, तो थोड़ी दूर तक वो सीधे भी चलती है और इसके बाद वो नीचे आती है, ठीक है। तो ये ध्यान रख लेना कि आप कितनी दूर बैठे हो। ये बंदर के लिए तब दिया, दिया गया कि बंदर बहुत दूर बैठा हुआ है, कि पता चला फिजिक्स थोड़ी पढ़ करके और <laughs> क्या नहीं लगेगी, ए, आजा मार गोली हमको। जैसे हमारा एक किसी की लड़ाई हो गई तो वो यहाँ पर कुछ खोसे होंगे और सामने वाले को निकाल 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 खूब कस के लड़ रहे थे, बड़े सीधे साधे थे। तो जब लड़ाई वड़ाई शांत होगी तो हमारे घर के सामने रहते थे, तो हमने उनसे कहा चाचा ये बताओ तो आप यहाँ क्या ऐसे ऐसे निकल निकल कर रहे थे? बोले बेटा खड़ाऊँ खोसे थे, खड़ाऊँ होती ना, बोले वो खोसे थे। तो सामने वाले को लगा खड़ाऊँ का एक ऐसे वो निकली होती ना कि उसको लगा तो सब अंदर घुस गया, चलो चलो गोली मार देगा, और पता चला बोले हम पकड़ इसलिए रहे थे कहीं गिर गई खड़ाऊँ। तो ये ध्यान रखिएगा कि खड़ाऊँ का धीरे जाती है कि गोली थोड़ी देर सीधे भी जाती है, इसलिए दूरी नाप लेना या पहले उसको रोकना, रुको भैया जरा देख लें आपकी गोली सीधे कितनी दूर जाएगी, ठीक है। तो बेहतर है ना इधर गिरना ना उधर कहीं इधर और इधर उधर भाग जाना, ठीक। तो ये आपका टॉपिक है।